तो दोस्तों, आप सब लोगों को पता ही होगा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के फ्रांस दौरे के दरमियान भारत और फ्रांस के बीच में कई तरीके के स्ट्रेटेजिक और महत्वपूर्ण डिफेंस डीलों के ऊपर बातचीत हुआ है, जिनमें बताया जा रहा है कि भारत के द्वारा फ्रांस से एडिशनल 26 राफेल एम एयरक्राफ्टों को नेवी के लिए और करीबन तीन एडिशनल स्कॉर्पियन क्लास सबमरीनों को भी खरीदा जा रहा है। अब इसके अलावा दोस्तों, भारत और फ्रांस के बीच में जेट इंजन और हेलीकॉप्टरों के इंजनों के को डेवलपमेंट को लेकर भी चर्चा हुआ है और इंडो पैसिफिक अलायंस को लेकर भी चर्चा हुआ है। पर दोस्तों, इन सभी से अलग भारत और फ्रांस के बीच में और एक महत्वपूर्ण डील को लेकर भी चर्चा हुआ है, जिसके बारे में मीडिया में कोई भी जानकारी नहीं है। और दोस्तों, ये जो हथियार है ये इतना महत्वपूर्ण है कि भारत करीब करीब एक दशक से इस हथियार को हासिल करने का प्रयास कर रहा था। और अब कुछ कुछ जगहों में बताया जा रहा है कि फ्रांस भारत को इस हथियार को डेवलप करने में मदद करने का भी भरोसा दिया है। दोस्तों, ये हथियार असल में नेवी के और एक ताकतवर तरीन जहाज है, जिसे कि Helicopter Carrier कहा जाता है। और आपके जानकारी के लिए बता दूं कि एक दशक से भी अधिक समय से भारत ऐसे जहाजों को हासिल करने को लेकर प्रयास चला रहा है और करीबन ऐसे चार जहाज इंडियन नेवी अपने बेड़े के लिए चाहता है। पर इस प्रयास में भारत को ज्यादा कुछ सफलता नहीं मिला है। पर जिस तरीके से फ्रांस के द्वारा भारत के सामने नए ऑफरों को रखा गया है, उससे लेके मीडिया रिपोर्टों में दावा किया जा रहा है कि शायद भारत को और लंबा इंतजार करना ना पड़े और इस बार भारत को अपना Helicopter Carrier भी मिल जाएगा। दोस्तों, आपके जानकारी के लिए बता दूं कि भारत के पास फिलहाल केवल मात्र एक ही लैंडिंग प्लेटफॉर्म डॉक है, जिसे कि आईएनएस जलस्वर कहा जाता है। और दोस्तों, इसे यूनाइटेड स्टेट्स से साल 2007 में इंडियन नेवी के द्वारा परचेस किया गया था। हालांकि दोस्तों, इस जहाज के ऊपर एक प्रतिबंध लगा हुआ है कि इस जहाज को भारत केवल मात्र ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस में ही इस्तेमाल कर सकता है और लड़ाई में इस्तेमाल नहीं कर सकता। पर वहीं पे दोस्तों, इंडियन नेवी अपनी ताकत को मजबूत करने के लिए कुछ एडिशनल जहाज चाहता है और इन जहाजों को असल में मेक इन इंडिया इनिशिएटिव के अंतर्गत ही भारत में बनाया जाना है। पर दोस्तों, इस बार के रिक्वायरमेंट में जो लैंडिंग प्लेटफॉर्म डॉक है ये आईएनएस जलेश्वर से काफी अलग और काफी बड़ा भी होगा और ये एक तरीके से एयरक्राफ्ट कैरियर के जैसा होगा। हालांकि इसमें एयरक्राफ्ट नहीं बल्कि हेलीकॉप्टरों का इस्तेमाल होगा और इन्हीं कारणों की वजह से इसे लैंडिंग प्लेटफॉर्म डॉक या लैंडिंग हेलीकॉप्टर डॉक की जगह में Helicopter Carrier भी कहा जा रहा है। रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि फ्रांस के तरफ से अब भारत को ऐसे जहाजों को निर्माण करने को लेकर मदद करने का भी भरोसा दिया गया और फ्रांस के जो नेवल ग्रुप है वो भारत के कैपेसिटी बिल्डिंग में ऐसे जहाजों के टेक्नोलॉजी के साथ साथ डिजाइन और कई तरीके के कंस्ट्रक्शन फेज में भी मदद करने का बात कहा है। दोस्तों, भारत को लैंडिंग प्लेटफॉर्म डॉक मतलब हेलीकॉप्टर कैरियरों का पहली बार आवश्यकता साल 2004 में सुनामी के बाद आया था और इस तरीके के जहाज इंडियन नेवी असल में अपने कैपेसिटी बिल्डिंग के साथ साथ ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस को भी मजबूत करने के लिए चाहता है। हालांकि दोस्तों, इसके बाद भारत की तरफ से करीबन दो दशक का प्रयास किया गया जिसमें कि कोई सफलता नहीं मिला और बताया जाता है कि साल 2021 में फिर से एक बार फ्रेश प्रयास के तहत एक नया रिक्वेस्ट फॉर इंफॉर्मेशन जारी किया गया है। इस नए रिक्वेस्ट फॉर इंफॉर्मेशन के अंतर्गत भारत कम से कम दो से लेकर चार ऐसे जहाज अपने बेड़े के लिए चाहता है। रिक्वेस्ट फॉर इंफॉर्मेशन में जो जानकारी दिया गया उसके मुताबिक जहाज का लंबाई 200 मीटर तक होना चाहिए और इसका मैक्सिमम ड्रॉट 8 मीटर तक होना चाहिए।
जहाज इलेक्ट्रिक प्रोपल्शन सिस्टम जैसे आधुनिक सिस्टमों से लैस होना चाहिए और जहाज का अधिकतम स्पीड 20 नॉट्स या उससे अधिक होना चाहिए। हालांकि इसका क्रूजर स्पीड 14 से 16 नॉट्स के बीच में होना चाहिए और जहाज के पास ट्रूप्स को डिप्लॉय करने को लेके भी कैपेसिटी होना चाहिए। इसके अलावा जहाज समुद्र के अंदर लंबे समय तक रहने का क्षमता वाला होना चाहिए और इसमें ट्रूप्स ट्रांसपोर्टेशन के साथ साथ कार्गो और कॉम्बैट कार्गो तक को डिलीवर करने का क्षमता होना चाहिए। जहाज समुद्र से लेकर समुद्र में और समुद्र से लेकर जमीन तक ट्रूप्स को और उसके सपोर्टिव इक्विपमेंटों को डिप्लॉय करने का क्षमता में होना चाहिए, जिसका मतलब यह है कि जहाज के पास लैंडिंग क्राफ्ट से शुरू करके हेलीकॉप्टर तक को लॉन्च करने का क्षमता होना चाहिए। इसके अलावा रिक्वेस्ट फॉर इंफॉर्मेशन में जहाज के जो हथियारों का क्षमता का जिक्र किया गया उसके मुताबिक जहाज के पास बत्तीस ऐसे वर्टिकल लॉन्चिंग सिस्टम होना चाहिए जो कि short range surface to air missile मतलब भारत के द्वारा बनाया हुआ vertical launch short range surface to air मिसाइलों को दाग सके और कम से कम सोलह ऐसे मिसाइल लॉन्चिंग शेल चाहिए जो कि एंटीशिप और लैंड अटैक क्रूज मिसाइलों को दाग सके। जहाज में कम से कम चार ए के सिक्स थर्टी जैसे क्लोज इन वेपन सिस्टम और छह हैवी मशीन गन होना चाहिए, जबकि इसके अलावा फ्यूचर की आवश्यकताओं को देखते हुए इसमें डायरेक्ट एनर्जी वेपनों को भी लगाने का स्कोप होना चाहिए। और दोस्तों इन्हीं कारणों की वजह से जहाजों को इलेक्ट्रिक प्रोपल्शन सिस्टमों से लैस करने का बात कहा जा रहा है। और जहाजों के पास अपने डिफेंस के लिए चैफ लॉन्चिंग और डिकॉय लॉन्चिंग का भी सिस्टम होना चाहिए और साथ ही साथ एक्विस्टिक डिवाइस मतलब दुश्मन को भ्रमित करने के लिए डिवाइसों को भी लॉन्च करने का क्षमता होना चाहिए। अब दोस्तों इसमें से ज्यादातर इक्विपमेंटों को तो भारत की तरफ से खुद के द्वारा ही डेवलप किया जा चुका है, लेकिन दोस्तों इस तरीके के जहाज अब तक भारत में कभी बना नहीं है। हालांकि दोस्तों भारत अपने एयरक्राफ्ट कैरियर को अपने खुद के बलबूते पे बनाया है, जिसका मतलब यह है कि इतने बड़े जहाज को निर्माण करने का क्षमता तो भारत के पास है, लेकिन इसमें कुछ टेक्निकल असिस्टेंस चाहिए। दोस्तों इस तरीके के जहाजों को कैसे बनाया जाएगा और इसका क्या क्षमता होगा इसके बारे में और भी ज्यादा जानकारी दिया गया है और रिपोर्ट के मुताबिक बताया जा रहा है कि ये जो लैंडिंग प्लेटफॉर्म डॉक है ये कम से कम दस हजार नॉटिकल माइल रेंज वाले मतलब साढ़े अठारह हजार किलोमीटर से भी अधिक रेंज वाला जहाज होना चाहिए, ताकि इंडिया अपने पावर प्रोजेक्शन करने के साथ साथ अपने आप को एक ब्लू वाटर नेवी भी बना सके। ऊपर से दोस्तों जहाज में कम से कम 530 क्रू मेंबर की आवश्यकता और 900 एडिशनल सेलर्स या ट्रूप्स को कैरी करने का क्षमता होना चाहिए, जिनमें कम से कम 20 परसेंट ऑफिसर, वुमेन ऑफिसर और 15 परसेंट सेलर, वुमेन सेलर होना चाहिए और इसका भी फैसिलिटी अलग से जहाज में होना चाहिए। अब दोस्तों रिक्वेस्ट फॉर इंफॉर्मेशन के अंतर्गत ये जो जहाज है इसके पास जो हेलीकॉप्टरों के कैपेबिलिटी होगा उसमें जहाज को हैवी लिफ्ट हेलीकॉप्टर से शुरू करके special operation helicopter even navy के लिए जो शिप बॉर्न अनमैन एरियल सिस्टमों को बनाया जा रहा है उसे भी कैरी करने का क्षमता होना चाहिए। डिजाइन में दोस्तों जहाज के जो डेक है उससे शुरू करके जहाज के हैंगर तक को हेलीकॉप्टर और अनमैन एरियल व्हीकलों को एकोमोडेट करने का क्षमता होना चाहिए और इन हेलीकॉप्टरों को तेज रफ्तार में एक फ्लोर से दूसरे फ्लोर तक ले जाने का भी क्षमता होना चाहिए। इवन दोस्तों जब जहाज अपने गति से आगे बढ़ता रहे तब भी जहाज में हेलीकॉप्टरों को अपने ऑपरेशन के लिए डिप्लॉय करने का क्षमता होना चाहिए। हालांकि इसके अलावा जहाज के पास व्हीकलों के साथ टैंक इवन एम्फीबियस वेसलों को भी पार्क करने का सुविधा होना चाहिए और जहाज में इतना स्पेस होना चाहिए कि इसमें कार्गो और अन्य वॉरहेड जैसे इक्विपमेंटों को रखा जा सके। इवन जरूरत पड़ने पे अन्य हथियारों को भी कैरी करने का क्षमता इन जहाजों के पास हो। अब दोस्तों इससे अंदाजा लग रहा है कि भारत असल में अपने बेड़े के लिए कोई हेलीकॉप्टर लैंडिंग डॉक या फिर लैंडिंग प्लेटफॉर्म डॉक को नहीं चाह रहा है, बल्कि एक ऐसा जहाज चाह रहा है जो अमेरिका क्लास या फिर कहे तो अमेरिका के वाप्स क्लास के जहाजों के बराबर हो और एक प्रॉपर Helicopter Carrier हो। अब दोस्तों, इस तरीके के जहाजों के डेवलपमेंट में अगर एक्सपीरियंस को देखा जाए तो फ्रांस के पास इसका काफी अधिक एक्सपीरियंस है। आप लोगों के जानकारी के लिए बता दूं कि फ्रांस के नेवल ग्रुप की तरफ से ऑलरेडी mistral class के नाम पे एक ऐसे ही जहाज का निर्माण किया गया है जो कि Helicopter Carrier के जैसे उपयोग हो सकता है और इस जहाज के पास भारत के लगभग सभी तरीके के आवश्यकताओं को पूरा करने का क्षमता है और शायद इन्हीं कारणों की वजह से फ्रांस के द्वारा भारत को अपने खुद के Helicopter Carrier को डेवलप करने में मदद करने का भरोसा दिया जा रहा है। अब दोस्तों, यहाँ पे मेरा मानना यह है कि शायद फ्रांस के द्वारा इनडायरेक्टली भारत के सामने अपने mistral class जहाजों का ऑफर किया जा रहा है, जबकि दोस्तों ये कोई ऐसा पहला घटना नहीं है जिसके अंतर्गत फ्रांस के द्वारा भारत के सामने अपने जहाजों का ऐसा प्रस्ताव रखा गया हो। अब दोस्तों, नेवल ग्रुप की तरफ से या फिर कह तो डीसीएनएस की तरफ से अब तक ऐसे पांच जहाजों का निर्माण किया जा चुका है, जिनमें पहला और दूसरा जहाज साल 2006 में कमीशन हुआ, जबकि तीसरा जहाज साल 2012 में कमीशन हुआ। और दोस्तों ये तीनों जहाज फ्रेंच नेवी के बेड़े में है, जबकि इसके अलावा जो बाकी के दो जहाज है वो असल में साल 2016 में इजिप्शियन नेवी के बेड़े में कमीशन किया गया। हालांकि दोस्तों इन जहाजों को इजिप्शियन नेवी के लिए नहीं बनाया गया था, बल्कि ये रशियन नेवी के लिए बनाया गया था, लेकिन बाद में क्राइमिया के क्राइसिस के कारण फ्रांस के द्वारा इन जहाजों को रशिया को नहीं दिया गया और एक बीच के रास्ता निकालते हुए इसे इजिप्ट को बेचा गया। अब दोस्तों भारत की तरफ से जो पहली बार ऐसे जहाजों को खरीदने को लेकर इंटरेस्ट जताया गया था, तब भी फ्रांस के द्वारा भारत के सामने अपने mistral class के जहाजों का ऑफर रखा गया था। और दूसरी तरफ देखा जाए तो जब रशिया को अपने जहाज देने से फ्रांस की तरफ से मना किया गया, तब बताया जाता है कि इजिप्ट को ऑफर करने से पहले भारत के सामने भी प्रस्ताव रखा गया था कि भारत अपने जरूरतों को देखते हुए इन जहाजों को परचेज करे, पर कुछ कारणों की वजह से भारत की तरफ से तब ऐसे प्रोजेक्ट में आगे नहीं बढ़ा गया। लेकिन साल 2021 में जब फिर से एक बार रिक्वेस्ट फॉर इन्फॉर्मेशन जारी किया गया तो फ्रांस के द्वारा भारत के सामने फिर से इनडायरेक्टली अपने mistral class के जहाजों का प्रस्ताव रखा गया। बेसिकली दोस्तों इस बार जो फ्रांस की तरफ से ऑफर किया गया है ये शायद इन्हीं जहाजों का ऑफर हो। और यहाँ पे दोस्तों आपके जानकारी के लिए बता दूं कि ये जहाज भारत के लगभग सभी तरीके के आवश्यकताओं को पूरा करने में सक्षम है, क्योंकि ये जो जहाज है ये करीब करीब 21,500 टन वजन का भी है और 200 मीटर लंबा, 32 मीटर चौड़ा, साढ़े छह मीटर ड्रॉट का है। इसमें फिलहाल डीजल इंजन का इस्तेमाल किया गया है, पर बताया जाता है कि इसमें इलेक्ट्रॉनिक प्रोपल्शन सिस्टमों का भी इस्तेमाल किया जा सकता है। जहाज 18 नॉट के अधिकतम रफ्तार में आगे बढ़ सकता है। और यहाँ पे आपके जानकारी के लिए बता दूं कि इलेक्ट्रिक प्रोपल्शन सिस्टम आने पर इसका रफ्तार को भी बढ़ाया जा सकता है। फिलहाल जहाज का रेंज 5800 नॉटिकल माइल है, लेकिन बताया जाता है कि 15 नॉट के रफ्तार में ये 10,700 नॉटिकल माइल के डिस्टेंस भी कवर कर सकता है। और दोस्तों ये जहाज करीबन साढ़े चार सौ ट्रूप्स और 160 क्रू मेंबरों के द्वारा ऑपरेट होता है और जहाज़ में कई तरीके के अलग अलग missile, close in weapon system, machine gun, even हेलीकॉप्टरों को भी तैनात किया गया है। और इन हेलीकॉप्टरों में 16 हैवी वेट हेलीकॉप्टर या फिर 35 लाइट हेलीकॉप्टर शामिल है। मतलब ये हेलीकॉप्टरों के मामले में भी भारत की जरूरतों को पूरा कर सकता है। दोस्तों, आप लोगों को क्या लगता है कि भारत के द्वारा फ्रांस से mistral class के जहाजों को खरीदा जाएगा या फिर भारत और फ्रांस मिलकर भारत के नेवी को देखते हुए कोई नए डिज़ाइन के अंतर्गत काम करेगा? कमेंट करके अवश्य बताइए। दोस्तों, आज के इस वीडियो को यही पे ही करते समाप्त। किसी और एक दिन किसी और एक वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।